पाकिस्तान के पूर्व प्रधानमंत्री इमरान खान अपनी सेक्स ऑडियो लीक को लेकर चर्चा में है। खान पर आरोप है कि ये डर्टी ऑडियो उनके खिलाफ पूर्व आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कराया है। मीडिया से बातचीत में ऑडियो लीक पर इमरान ने कहा कि एक बार पूर्व आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने मुझे प्लेबॉय कह दिया था। इस पर मैंने कहा था कि हाँ, मैं पहले प्लेबॉय था, मैंने तो कभी फरिश्ता होने का दावा नहीं किया। दरअसल आज से दो हफ्ते पहले खान के तीन कथित सेक्स audio tape social media पर वायरल हुए थे। ये दो अलग-अलग महिलाओं के हैं। बातचीत इतनी अश्लील है कि इसे यहाँ लिखना या फिर सुनना या फिर आपको बताना बेहद ज्यादा मुश्किल है हमारे लिए। बाजवा ने पीठ में छुरा घोपा, ऐसा खान का कहना है। खान ने बगैर नाम लिए अपने ऑडियो टेप को लीक करने का इल्जाम किस पे लगाया? वन एंड ओनली बाजवा पे लगाया। कहा कि अगस्त में जनरल बाजवा ने मुझे बताया था कि उनके पास मेरी पार्टी के लोग के ऑडियो और वीडियो टेप है। वो मेरे साथ डबल गेम खेल रहे थे। शहबाज शरीफ को पीएम बनाने चाहते थे। हमें हमदर्दी दिखाते हुए मेरी ही पीठ पर हमें छुरा घोंप दिया था, मुझे धोखा दिया था। बाजवा का कार्यकाल बढ़ाना गलती थी एक, ये भी खान ने माना। खान ने आगे कहा कि बतौर आर्मी चीफ बाजवा के एक्सटेंशन देने को बहुत ज़्यादा मेरी गलती मानी जाती है। उन्होंने मेरी सरकार के खिलाफ काम करके अपना असली रंग दिखाया दिखा दिया था। अभी भी मिलिट्री में बाजवा के कुछ लोग हैं जो मुझे सत्ता में आने से रोक रहे हैं। इमरान सरकार ने 2019 में बाजवा का टेन्योर जो था वो तीन साल बढ़ा दिया था। होम मिनिस्टर बोले हैं कि वीडियो भी लीक होगी, मतलब अभी ऑडियो लीक हुआ तो इसके बाद वीडियो भी होगी, वीडियो भी लीक होगी, धीरे धीरे लीक होगी। आपको बता दें कि पाकिस्तान के होम मिनिस्टर राना सनाउल्लाह ने दावा किया है कि लीक हुए ऑडियो टेप इमरान खान के ही हैं। आने वाले दिनों में कुछ वीडियो टेप्स भी लीक हो सकती हैं। दूसरी ओर खान की पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई के social media chief Arsalan Khalid ने कहा था कि सरकार इमरान के इमेज को खराब करने की घटिया कोशिश कर रही है, घटिया हथकंडे अपना रही है। चौवालीस महीने में सत्ता से बाहर हुए थे इमरान खान। आपको बता दें कि 2018 में पाकिस्तान में चुनावी जीत के साथ पीएम बनने वाले इमरान अप्रैल 2022 में अविश्वास प्रस्ताव की वजह से सत्ता से बाहर हो गए थे। इसके बाद से उनकी परेशानियां बढ़ती जा रही थी। हाल ही में एक रैली में उन पर जानलेवा हमला भी हुआ था। फिर वे सरकारी खजाने के तोहफे को बेचने के मामले में भी फंसे थे। इसके बाद नाजायज संबंधों से बेटी का मामला भी हाईकोर्ट पहुंचा था और फिर आपत्तिजनक ऑडियो टेप में भी वो फंसे हुए हैं। अगर आपको ऑडियो टेप के बारे में जानना है कि आखिर ये ऑडियो टेप कब लीक हुई थी, आखिर क्या है ये पूरा का पूरा मसला, तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं, या फिर हमने इसके ऊपर एक वीडियो बना, बनाई है, आगे भी बना देंगे, वो वीडियो आप जाके देख सकते हैं।